आज हम लोग ser ko sawa ser कहानी पढ़ेंगे जो बहुत ही मज़ेदार है। यह बिहार सरकार की वर्ग चार की हिंदी कोंपल पाठ छः आज हम लोग पढ़ेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। एक गांव में तीन भाई रहते थे। भाई मतलब जानते ही हैं। गप हाँकने में उनका जवाब नहीं था। गप मजाक बड़े बड़े अपने बोलना, हाँकना। इस काम में तीनों भाई अपने को सबका गुरु समझते थे। वो समझते थे कि हमसे बड़ा कोई गप नहीं हाँक सकता, झूठ नहीं बोल सकता। एक बार तीनों भाई यात्रा पर निकले। रास्ते में वे एक सराय में ठहरे। रास्ते में वो एक ढाबा में ठहरे थे। उसी समय उसी सराय में एक राजकुमार भी आ ठहरा। राजकुमार राजा का लड़का उसी में आ गया ठहरने के लिए। उसने कीमती वस्त्र तथा बहुमूल्य आभूषण पहन पहन रखे थे। बहुत सोना चांदी पहन रखा था और कपड़ा जो कीमती था वो पहन रखा था। भाइयों ने राजकुमार को अपने जाल में फंसाकर उसके वस्त्र आभूषण हथियाने की योजना बनाई। तीनों गोपू थे जो गप हाँकने वाले भाई। राजकुमार के वस्त्र देखकर कि बहुत महंगा है और आभूषण इतना पहना है, उसको अपने हथियार लेने की योजना बनाई। उनमें से एक भाई राजकुमार से बोला, महाशय समय काटने के लिए कुछ खेल पहेली हो जाए तो कैसा रहेगा। राजकुमार राजी हो गया। दूसरे भाई ने सुझाया, ऐसा करते हैं कि हम बारी बारी से गप्पे हाँकते हैं। किसी की गप पर दूसरा कोई विश्वास न करे तो विश्वास न करने वाला हार माना जाए, हारा माना जाए, उसे गप करने वाले की गुलामी करनी पड़ेगी। मतलब कि अगर विश्वास नहीं करे तो हार हार जाएगा और उसको गुलामी करनी पड़ेगी। राजकुमार यह शर्त भी मान गया। गपड़ी बहुत खुश हुए। उन्हें पूरा विश्वास था कि वे ऐसी बेतुकी गप मारेंगे कि राजकुमार को विश्वास न करने पर मजबूर करेंगे। उसके मुंह से यह कैसा हो हो सकता है निकलवा कर रहेंगे। वो बहुत गपी थे ना। राजकुमार भी बड़ी तेज था। आगे देखिएगा।
उन्होंने सराय के मालिक को पंच बनाने के लिए मना लिया। जो उस ढाबा का मालिक था उसको पंच बनाया। मुकाबला शुरू हुआ। पहले भाई ने गप गप मारो, मारा। वो बोला, बचपन में हम लुका छिपी खेल के खेल रहे थे। लुका छिपी मतलब छुप, कोई छुप जाता है उसको ढूंढना होता है। मैं छिपने के लिए एक ताड़ के पेड़ पर चढ़ गया। ताड़ माने तरकुल जो बहुत लंबा होता है। वो ताड़ का पेड़ कम से कम सौ मील ऊंचा था। वो बोला गफा गई बहुत ऊंचा था, सौ मील। मैं दौड़कर उसकी चोटी के पत्तों के बीच छिपकर बैठ गया। जो ताड़ का होता है ना चोटी लास्ट में, और जो उसके पत्ता होता है बहुत खगड़ा जो बोलते हैं, उस पर छिप कर बैठ गया। देखिए ये चारों है, ये मालिक है, ये राजकुमार, ये गोपोड़ी, ये राजा दिखाई दे रहा है और वो गोपाड़ी। मुझे वही नींद आ गई, मतलब कि ताड़ के पेड़ पे इसको नींद आ गई गप्पू को। जब आँख खुली तो देखा कि पेड़ इस बीच पचास मील और उग चुका था, मतलब कि बीस पेड़ और पचास मील ऊंचा हो चुका था। नीचे उतरने की हिम्मत नहीं हुई। मैं सोच सोच ही रहा था कि पास से एक बादल का टुकड़ा आ गुजरा। मतलब बहुत ऊंचा चला गया बादल में तो उसके सर से एक टुकड़ा आ गुजरा। मैं उसमें घुस गया, वह बादल में घुस गया। जब उस बादल से पानी बरसने लगा तब जाकर मैं पानी की धार को रस्सी की तरह पकड़कर नीचे उतरा। मतलब रस्सी की तरह वो बारिश के बुनी में पकड़कर नीचे उतरा। राजकुमार मुस्कुराया। पहला भाई निराश हो गया। उसने पूरा यकीन था कि राजकुमार विश्वास नहीं करेगा। वो विश्वास <laughs> कर लिया राजकुमार। अब दूसरा गोपड़ी सुनिए। दूसरा गोपड़ी भाई बोला, एक बार मेरी गेंद एक झाड़ी में जा गिरी। झाड़ी मतलब बहुत कटीला होता है। मैं छोटे छोटे पेड़ पौधे होते उसमें। मैं अपनी गेंद ढूंढने झाड़ियों में घुसा, लेकिन मुझे अपनी गेंद कहीं नज़र नहीं आई। एक चूहे का बिल मुझे दिखा। खूब दिन गेंद को ढूंढा लेकिन नज़र नहीं आया, तो उसने चूहा का एक बिल देखा। मैं उसके भीतर चला गया तो क्या देखा। वो बोला कि मैं भीतर चला गया बिल का गोपोड़ी। दूसरा भाई कि वहाँ सैकड़ों हाथी बंधे हुए थे। बताइए चूहा के बिल में हाथी कैसे बनेगा। वो गप मारा। उस बिल में रहने वाला चूहा हाथी चोर था। जो चूहा था वो हाथी चुरा कर ले जाता था, बंधता बंधता था। मैंने उस हाथियों को मुक्त कराने का फैसला लिया। वो हाथी सबको जो बांधा था उसको छुड़ाने का फैसला लिया। और तो कोई तरीका नहीं था सिवा हाथियों को पकड़कर अपनी जेबों में भरने के। सारे हाथी जेबों में आ गए।
तो मैं बाहर और भागा, मतलब अपने पॉकेट में सारे हाथी को घुसा लिया। बोला था, गप मारा था, झूठ बोला था। तभी हाथी चोर चूहे ने मुझे देख लिया, जो चोर उसे चुराया था वो देख लिया। वो तालाब, वो तलवार लेकर मेरे पीछे आया। हाथी चोर चूहा तलवार लेकर उसके पीछे गया। बिल से बाहर आकर चूहे से बचने के लिए उछलकर एक टिड्डे की पीठ पर सवार हो गया। जो टिड्डा होता है ना, बहुत छोटा कीड़ा, उसी के पीठ पे सवार होकर वो बोला गप्पू दूसरा भाई कि सवार हो गया। और उसने एक चाबुक मारी और टिड्डे को एक चाबुक मारा। टिड्डे ने आठ दस लंबी लंबी छलांगे मारी और चूहा हाथ मलता रह गया। मतलब कि टिड्डा बहुत ऊंचा उड़ गया छलांग मारकर, अब चूहा देखते रह गया, हाथी चोर चूहा। राजकुमार ने सहमति के लिए सिर हिलाया, हाँ मैंने भी तुम्हें टिड्डे पर जाते देखा। राजकुमार फिर मान गया कि ये सच है। दूसरा भाई भी असफल रहा। अब बारी तीसरे भाई की थी। वह बोला, एक बार मैं नदी के किनारे घूमने गया, वहाँ सारे मछुआरे इकट्ठे होकर रो रहे थे। मछली मारने वाले मछुआरे। मैंने कारण पूछा तो उन्होंने बताया कि नदी में एक भी मछली नहीं रही, वे भूखे मर रहे हैं। मैं इसका कारण जानने नदी में उतरा, पानी के भीतर मैं क्या देखा, मतलब वो उसका कारण जानने के लिए पानी के अंदर गया कि एक व्हेल सारी मछलियों को खा रही है। देखिए वो मछली है। उससे देखकर मुझे इतना गुस्सा आया कि मेरे गुस्से की गर्मी से नदी के पानी गर्म होने लगा। उसके पानी गर्म होने से व्हेल छटपटाने लगी और पानी से ऊपर आकर हवा में उड़ गई। उसके उड़ने से पहले ही मैंने उसकी पूंछ पकड़ ली, उसकी पूंछ पकड़ लिया। हम दोनों हवा में उड़ने लगे। मछली हवा में उड़ने लगी, कभी उड़ती है। हवेल ने पूंछ झटक कर मुझे गिराने की कोशिश की, पर मैंने पूंछ नहीं छोड़ी। वह पूंछ कभी छोड़ा नहीं, हवा में उड़ा था उसके साथ। तभी मुझे एक बहुत बड़ी चट्टान हवा में तैरती नजर आई। गप तो मारा था, चट्टान तैरेगा कैसे। मैंने अपने पर उस पर टिकाए और पूंछ से पकड़कर हवेल को खूब घुमाकर समुद्र की ओर फेंक दिया। इस प्रकार मैंने उस हवेल से मछुआरों को निजात दिलाई। राजकुमार ने ताली बजाई, तुमने बहुत बहादुरी काम किया। वो तीनों भाई असफल हो गए। वो भी राजकुमार मान गया। तीनों भाई तो अब असफल हो गए, उसके मुंह उतर गए। पंच ने कहा, राजकुमार अब तुम अपनी गप सुनाओ।
राजकुमार ने कहा, ठीक है, अब मेरी कहानी सुनो। मैं एक देश का राजकुमार हूँ। मेरे पास तीन गुलाम है। एक दिन वे तीनों मुझे धोखा देकर भाग निकले। तब से मैं घूम घूम कर उन्हें तलाश तलाश करता फिर रहा हूँ। आज फिर वे मुझे मिल गए। एक भाई ने पूछा, वो कौन है? राजकुमार मुस्कुराया, तुम तीनों ही तो मेरे गुलाम हो। अब तीनों भाई फंस गए। राजकुमार, अगर राजकुमार की बात नहीं मानते तो शर्त हार जाते और राजकुमार के गुलाम बन जाते। राजकुमार बड़ी चनाक था, वो बोल दिया कि तीनों उसे गुलाम है, बात तो मानना ही पड़ेगा, कैसे ही बात मानना ही पड़ेगा। अगर राजकुमार की गप स्वीकार करते तो गुलाम हो ही पड़ते। पंच ने निर्णय दिया कि तीनों भाई हार गए और वे अब राजकुमार के गुलाब होंगे, गुलाम होंगे। वे बहुत सिट पिटाए, राजकुमार से माफ़ी मांगने लगे। अंत में राजकुमार ने कहा, मैं तुम्हें एक शर्त पर मुक्त करता हूँ, वह यह कि आगे से उल्लू उल्लूल जलूल बातें बनाकर गांव वालों को न ठगना। गोपड़ी भाइयों को वचन देना पड़ा। इसलिए किसी को कभी ठगना नहीं चाहिए और उल्लू भी नहीं बनाना चाहिए, कभी तो वो पकड़े ही जाएंगे। अगर कहानी अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।